नमस्कार दोस्तों, मैं Nitish kumar learn maths में आपका स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में हम मॉक 57 का Discussion करने वाले हैं। ए 75 Hard सीरीज का 57th video है। इसके पहले का 56 वीडियो में हमने 56 मॉक का Discussion किया है, जो आपको Playlist के फॉर्म में मिल जाएगा और उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में है। चलिए शुरुआत करते हैं आज का Discussion. क्वेश्चन नंबर 1 में बोल रहा है आपका कि 1,20,000 जो है 1,50,528 रुपये हो जाता है 2 साल में। रेट ऑफ इंटरेस्ट कुछ है, कंपाउंडिंग हो रहा है। अगर सेम रेट ऑफ इंटरेस्ट से हम पी रुपए इंसर्ट करें, इन्वेस्ट करें, तो ये 3,51,232 रुपये हो जाएगा। कितने साल में? 3 साल में। तो हमें बताना है कि पी का वैल्यू क्या होगा। हमें पता है कि अमाउंट और पी जो है ना वो आपका 1 प्लस आर बाई हंड्रेड का पावर एन होता है। एन का मतलब क्या हुआ? Number of years. इसको आप एम एफ या मल्टीप्लाइंग फैक्टर भी बोल सकते हैं, क्योंकि प्रिंसिपल में मल्टीप्लाई करने से अमाउंट आ जाता है। पावर 2, पहले केस में 2 साल की बात हो रही है तो 2 आ जाएगा। अमाउंट कितना है? एक पचास पाँच सौ अट्ठाईस और नीचे है 12 1 2 3 4। अगर हम 12 से ऊपर नीचे काटने जाएं, अच्छा ये वैल्यू है आपका एम एफ का स्क्वायर, ध्यान रहे। तो 12 से 1 1 2 3 4 बार में कैसे कटेगा? 12 से एक बार में 12 तो 3 30 हो गया ना, 12 दूना 24, 6 बचा तो 65 हो गया, 12 5 60 तो 5 बचा 52, बरचौक अड़तालीस तो फिर 4, बरचौक अड़तालीस। तो जो वैल्यू आ रहा है क्या आ गया आपका 1 2 5 4 4 करके आ गया। अब इसको हम और सिंप्लीफाई करते हैं तो क्या क्या कैंसिल हो सकता है। ऊपर नीचे अगर देखें तो 16 से कैंसिल हो रहा है, 16 से नीचे करेंगे तो सोलह छः छियानवे, चार सौ, सोलह दूना बत्तीस, सोलह पच्चीस अस्सी हो गया। ऊपर क्या हो जाएगा, सोलह सत्ते बिलोतला से 112 हो गया, तो 112 आ गया तो बचा कितना 13, 134, तो सोलह आठ अट्ठाईस से ये हो गया, मीन्स आठ बने में 128, तो बचा क्या छः, एंड सोलह चौका चौंसठ। ये वैल्यू है आपका क्या, एम एफ का स्क्वायर। आप देख पा रहे हो कि 784 जो है आपका क्या होता है, 28 का स्क्वायर होता है, और वैसे ही आपका 625 होता है क्या, 25 का स्क्वायर। तो ये 28 बटा 25 का स्क्वायर आ गया है इक्वल टू एम एफ का स्क्वायर। तो यहाँ से आपको जो मल्टीप्लाइंग फैक्टर दिख रहा है ये आ गया है 28 बटा 25। तो अभी हमारे पास मल्टीप्लाइंग फैक्टर या 1 प्लस आर बाई हंड्रेड का वैल्यू आ गया है। चलते हैं दूसरे पार्ट पे। दूसरा पार्ट में क्या बोलता है कि जो प्रिंसिपल है, इस प्रिंसिपल में मल्टीप्लाइंग फैक्टर मतलब कि 28 बटा 25 को 3 बार गुना करना है, तो ये वैल्यू आ जाएगा 3 5 1 2 3 2। तो हमें बताना है P का वैल्यू क्या होगा। आइए देख लेते हैं। तो P का वैल्यू आ रहा है पच्चीस से पच्चीस छः सौ पच्चीस, छः सौ पच्चीस गुना पच्चीस, और इसके साथ आएगा तीन सौ इक्यावन दो सौ बत्तीस, और ये आ गया अट्ठाईस गुना अट्ठाईस गुना अट्ठाईस, यही आ रहा है।
अब ये कैलकुलेशन थोड़ा सा लेंदी टाइप का लग रहा है, चलिए अट्ठाईस से काट के देखते हैं। एक बार में अट्ठाईस आएगा, सात अट्ठाईस दूना छप्पन, एक सौ बावन अट्ठाईस पच्चीस एक सौ चालीस, एक सौ तेईस अट्ठाईस चौका एक सौ बारह, फिर एक सौ बारह अट्ठाईस चौका एक सौ बारह, इतना आ गया एक बार। तो फिर से अट्ठाईस से अगर काटेंगे तो अट्ठाईस चौका एक सौ बारह बचा कितना तेरह, तो एक सौ चौंतीस आ गया। फिर अट्ठाईस चौका एक सौ बारह करेंगे तो कितना बचेगा, एक सौ चौंतीस में से एक सौ बारह गया, बच गया आपका कितना बाईस, तो दो सौ चौबीस अट्ठाईस अट्ठे दो सौ चौबीस, यही होता है ना, अट्ठे अट्ठे चौसठ आठ सोलह छः बाईस, हाँ। फिर अट्ठाईस से कितनी बार में जाएगा, एक बार में सोलह बार में, तो देखिए वैल्यू आ गया है सोलह इंटू this. अभी क्या करेंगे, छः सौ पच्चीस गुना सोलह पच्चीस अस्सी, सोलह दूना बत्तीस और आठ चालीस, इतना आ गया। जीरो जीरो है ही, चार पच्चीस बीस, चार दूना आठ, दो दस, चौबीस और एक पच्चीस, पच्चीस पे तीन जीरो करके आया है, तो सही आंसर क्या आएगा आपका ऑप्शन पच्चीस पे, माफ़ कीजिएगा चार जीरो आएगा, सही आंसर आएगा ऑप्शन नंबर टू। तो क्वेश्चन नंबर वन में थोड़ा कैलकुलेशन था, उम्मीद है चीज़ें क्लियर होंगी। चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टू में है कि तीन मिल्क का बोतल एक एक लीटर का है, सात सौ पचास और छः सौ पचास मिलीलीटर का, और एक में पैंतालीस प्रतिशत, दूसरे में पचास और तीसरे में साठ प्रतिशत जो है क्या है आपका दूध का परसेंटेज है। तीनों को एक ही कंटेनर में अगर हम उरेल देते हैं या डाल देते हैं तो बताना होगा कि परसेंटेज ऑफ मिल्क क्या है। तो यहाँ पे क्या है, जैसे हम अमाउंट का वैल्यू निकाल लेते हैं, रेशियो निकाल सकते हैं। तो एक है आपका एक हज़ार मिलीलीटर, एक है सात सौ पचास मिलीलीटर, एक हो गया छः सौ पचास मिलीलीटर। जीरो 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 चला जाएगा। पाँच से अगर हम काटने जाएंगे तो ये बीस बार में और ये पंद्रह बार में और ये कितना गया तेरह बार में। ये हो गया कि आपका नंबर या अमाउंट का रेशियो। जो परसेंटेज का है रेशियो या परसेंटेज का रेशियो नहीं, एक्चुअल वैल्यू लिखेंगे तो पहले केस में पैंतालीस है, दूसरे केस में पचास है और तीसरे केस में क्या है साठ है। हमें क्या निकालना है, नेट निकालना है, तो बेसिकली एवरेज निकालना है। एवरेज कैसे निकालेंगे, मान लेते हैं एवरेज क्या है पचास है। पहला जो स्लॉट है या फिर जो ट्वेंटी वाला यूनिट है उसमें से हर एक यूनिट जो है आपका पाँच कम है, तो पाँच कम है तो कितना हो जाएगा, माइनस हंड्रेड कम हो गया, बीस पच्चीस सौ। सेकेंड वाला से तो फर्क नहीं पड़ता है क्योंकि पचास और पचास है तो जीरो होगा। थर्ड वाला देखेंगे तो हर एक यूनिट कितना ज़्यादा है, टेन ज़्यादा है, टेन परसेंट ज़्यादा है और टोटल थर्टीन यूनिट है इसमें तो एक सौ तीस ज़्यादा हो गया। अभी इसको एवरेज के लिए कितने में डिस्ट्रीब्यूट करना होगा, बीस एंड पंद्रह कितना होता है पैंतीस और पैंतीस एंड तेरह कितना होता है अड़तालीस, तो अड़तालीस में डिस्ट्रीब्यूट करना पड़ेगा। यह आ गया आपका पचास जोड़ तीस बटा अड़तालीस, तो तीस बटा अड़तालीस का मतलब फिफ्टी पॉइंट समथिंग आएगा, एंड फिफ्टी पॉइंट समथिंग में एक ही ऑप्शन है तो यही सही होगा। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री में है कि तीन साल पहले राम का इनकम था दो पे चार जीरो या फिर बीस हज़ार बोल सकते हैं, एक्सपेंडिचर था सोलह हज़ार। अब इनकम दस प्रतिशत इंक्रीज हुआ है और आपका एक्सपेंडिचर है पंद्रह प्रतिशत, तो हमें बताना है कि नेट चेंज इसके सेविंग में क्या होगा। इधर इनकम है, ये आपका क्या है एक्सपेंडिचर, ये क्या है आपका सेविंग है। ठीक, पहले कितना था इनकम बीस हज़ार, ये था आपका कितना सोलह हज़ार, ये कितना हो गया आपका चार हज़ार हो गया, कोई दिक्कत नहीं। इनकम बढ़ा है कितना से, दस प्रतिशत से। अगर दस प्रतिशत से बढ़ा है मतलब कि दो हज़ार इनकम बढ़ गया। एक्सपेंडिचर कितना से बढ़ा है, पंद्रह प्रतिशत से, तो दो जीरो से जीरो गया जीरो, पंद्रह छक्का नब्बे और पंद्रह है ना चौबीस। तो जहाँ दो हज़ार इनकम बढ़ा है वहीं चौबीस सौ इसका एक्सपेंडिचर बढ़ गया। अगर एक्सपेंडिचर चौबीस सौ बढ़ गया दोस्त तो इसका सेविंग को चार सौ कम करना पड़ेगा ना, बोलेंगे कि हाँ, तो चार सौ से कमा दिया, क्योंकि दो हज़ार ही बढ़ा था और खर्चा बढ़ा दिया चौबीस सौ, तो सेविंग कम जाएगा। आगे चलेंगे। क्वेश्चन नंबर चार में है कि largest distance between two points on a sphere जो है कितना दिया, छः यूनिट, तो वॉल्यूम निकालना है। लार्जेस्ट डिस्टेंस का मतलब होता है डायमीटर, जिसका वैल्यू टू टाइम्स रेडियस हुआ, ये छः है तो आर का वैल्यू हो गया तीन। वॉल्यूम चाहिए, वॉल्यूम होता है four by three pi r cube, ये कितना आ जाएगा चार बटा तीन, पाई तो पाई है, ये हो गया ट्वेंटी सेवन, तो नौ चौका छत्तीस, छत्तीस पाई करके आ रहा है। सही आंसर आएगा option number four. Question number five पे चलेंगे। फाइव में है कि प्रेजेंट पॉपुलेशन एक टाउन का है पंचानवे हज़ार, पॉपुलेशन इंक्रीज किया है पहले साल पंद्रह प्रतिशत से, दूसरे साल बीस प्रतिशत से, एंड तीसरे साल जो है बारह प्रतिशत से डिक्रीज कर गया। तो हमें बताना है कि तीन साल के अंदर में पॉपुलेशन कितना होगा। कितना था पंचानवे हज़ार, पंद्रह प्रतिशत से इंक्रीज करने का मतलब क्या है, पंद्रह प्रतिशत का मतलब क्या होता है दोस्त, तीन बटा बीस, मतलब कि बीस था तो अब तेईस हो गया है। बीस प्रतिशत का मतलब पाँच था तो छः हो गया है। बारह प्रतिशत का डिक्रीमेंट, बारह प्रतिशत का मतलब चार तीन बारह, चार पच्चीस सौ, मतलब कि तीन बटा पच्चीस, यही होता है। तो इसका मतलब है कि पच्चीस था तो घट के कितना हो गया है बाईस, क्योंकि इंक्रीमेंट नहीं डिक्रीमेंट हुआ है। यहाँ से कितना हो जाएगा देखिए, बीस पच्चीस सौ, एक सौ हो गया, दो जीरो से दो जीरो चला जाएगा, बचा कितना पच्चीस, पच्चीस से करेंगे तो पच्चीस तिया पचहत्तर, दो सौ पच्चीस अट्ठे दो सौ। यहाँ से हमें क्या करना है, इसको सिंप्लीफाई करना है। तो बाईस छक बत्तीस से आंसर आ रहा है अड़तीस गुना तेईस गुना एक सौ बत्तीस, इसको सॉल्व करेंगे तो थर्टी एट इंटू तेईस दूना छियालीस, तेईस तिया उनहत्तर एन चार तिहत्तर, तेईस एन सात कितना आ जाएगा तीस। अब यही गुना कर लीजिए, तीस छत्तीस को अड़तीस से, आठ छक अड़तालीस, चौबीस एन चार अट्ठाईस, फिर चौबीस, छत्तर अठारह, तीन तिहाई नौ एक दस, तीन तिहाई नौ, आठ आठ सोलह, फिर दो एक तीन, चार एक पाँच, नौ दो ग्यारह, ग्यारह तिरपन अड़सठ करके है कुछ, हाँ ग्यारह तिरपन अड़सठ, सही आंसर आ गया ऑप्शन नंबर थ्री। ये भी थोड़ा सा कैलकुलेटिव था लेकिन आप कर पाएंगे। क्वेश्चन नंबर छः पे चलिए। इसमें है कि कितने डिजिट के बाद डेसिमल आएगा अगर हम इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे। मल्टीप्लाई करने के बाद क्या होता है, एक दोनों ऐड हो जाता है। यहाँ पे डेसिमल कितने, डेसिमल के बाद कितना डिजिट है थ्री, इधर कितना है फोर, थ्री एंड फोर मिलकर कितना हो जाएगा सेवन, तो सेवन डिजिट के बाद डेसिमल आ जाएगा।
क्वेश्चन नंबर सेवन में है कि डीलर जो है अपने गुड्स को थर्टी परसेंट इंक्रीज करके मार्क किया है और in order to sell good, तो no profit and no loss पे बेचने के लिए उसे कितने प्रतिशत का डिस्काउंट देना पड़ेगा। सीधी सी बात है, सौ का सामान है, एक सौ तीस बोल दिया, एक कॉस्ट प्राइस हो गया, मार्क प्राइस हो गया, बोले कि ठीक है। No cost no profit no loss का मतलब है कि ये सौ रुपये में बेचेगा, मतलब तीस का डिस्काउंट दे रहा है। तीस का डिस्काउंट कितना पे दे रहा है, एक सौ तीस पे ना, गुना का सौ करना पड़ेगा, जीरो जीरो, तीन सौ को तेरह से भाग देंगे तो तेरह दूना छब्बीस आ जाएगा, बोले ठीक है। फिर चार तो चालीस, तेरह तिया उनचालीस, तेईस दशमलव कुछ करके आएगा, तो तेईस दशमलव कुछ में एक ही ऑप्शन है, यही सही हो गया। पूरा कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है। हमें क्या चाहिए इसका फोर्थ प्रोपोर्शनल, फोर्थ प्रोपोर्शनल कैसे निकालेंगे, मान लेते हैं फोर्थ प्रोपोर्शनल ए है तो आ जाएगा सिक्स बाई टेन का वैल्यू आना चाहिए बारह बटा ए, दो बार में ए का वैल्यू कितना हो गया बीस, तो सही आंसर क्या निकल के आएगा option number two. Question number nine में है कि पुलिस ऑफिसर जो है एक चोर को पकड़ता है जो 800 मीटर दूर है, अगर एक आठ और एक सात किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से भाग रहे तो कितना डिस्टेंस पुलिस ऑफिसर को दौड़ना पड़ेगा चोर को पकड़ने के लिए। यहाँ पे पुलिस है, यहाँ पे चोर है, दोनों के बीच का दूरी कितना है 800 मीटर। एक भाग रहा है सात किलोमीटर प्रति घंटा से, क्योंकि चोर धीरे भागेगा तभी तो पकड़ा जाएगा ना, ये आठ किलोमीटर प्रति घंटा से। दोनों एक ही साथ भागना स्टार्ट किया है, मतलब कि दोस्त टाइम क्या हो गया दोनों का सेम हो गया। जैसे ही टाइम सेम हुआ, हमें पता है डिस्टेंस का जो रेशियो होता है वो स्पीड के रेशियो के बराबर होता है। अगर डी वन एस वन हम मान लें पुलिस का तो हो जाएगा आठ, नीचे हो जाएगा सात। डिस्टेंस के रेशियो में एक का गैप है, लेकिन बोलता है कि नहीं भैया गैप तो एक्चुअली में है आठ सौ का, एक का वैल्यू आठ सौ, पुलिस को आठ यूनिट भागना पड़ रहा है तो आठ का वैल्यू कितना हो जाएगा चौंसठ सौ मीटर। तो पुलिस को चौंसठ सौ मीटर भागना पड़ेगा, जो कि है option number two. Question number ten में कि एवरेज वेट जो है टेन वर्कर्स का वो है आपका कितना दो पॉइंट आठ के जी से इंक्रीज हो जाएगा जब वन ऑफ द वर्कर्स जिसका वेट अंठावन के जी है उसको एक नए वर्कर से हम रिप्लेस करें, तो बताना है नए वर्कर का वेट कितना होगा। देखिए वेट कैसे निकालेंगे, अगर नया वर्कर का भी वेट अंठावन के जी होता तब क्या एवरेज बढ़ता? बोले कि नहीं, एवरेज जितना था उतना ही रहता, क्योंकि जितना गया उतना ही आ गया। लेकिन ऐसा हुआ नहीं, ये जो दस लोग हैं इन सबका वेट जो है 2.8 केजी से बढ़ गया। ये एक्स्ट्रा कैसे आया है? क्योंकि आने वाला एक्स्ट्रा लेके आया होगा। कितना एक्स्ट्रा लेके आ गया? यह इतना एक्स्ट्रा लेके आया है कि हर एक इंसान का वजन दो दशमलव आठ के जी से बढ़ा देगा। अंठावन एक खुद था, अट्ठाईस लेके आया, दोनों मिलकर कितना हो जाएगा छियासी के जी। सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर टू।
क्वेश्चन नंबर इलेवन में है कि एरिया ऑफ ट्रायंगल जिसका बेस एंड हाइट दिया हुआ है, बेस एरिया कैसे निकालेंगे, आएगा वन बाई टू, बेस है थ्री पॉइंट टू, ये मीटर में है, ये सेवेंटी फाइव सेंटीमीटर में है, मीटर में कन्वर्ट करने के लिए मैं सौ से भागा दे दिया, पच्चीस चौका सौ, पच्चीस तिया पचहत्तर, चार दूना आठ, जीरो दशमलव चार बार में तो आ जाएगा वन पॉइंट टू मीटर स्क्वायर। सही आंसर आ गया ऑप्शन नंबर फोर। नेक्स्ट पे चलिए, क्वेश्चन नंबर जो कि ट्वेल्व होगा। ट्वेल्व में है कि एक मर्चेंट है, व्यापारी है, जिसने बयालीस शर्ट लिया है, हर एक का प्राइस कितना है पाँच सौ बीस, और उसने पाँच सौ अड़तालीस में बेच दिया। हमें बताना है परसेंटेज प्रॉफिट कितना होगा। पाँच सौ बीस को पाँच सौ अड़तालीस में बेचा है तो अट्ठाईस रुपये का प्रॉफिट हो रहा है। इसे परसेंटेज कैसे निकालेंगे, अट्ठाईस का प्रॉफिट है पाँच सौ बीस पे, गुना का सौ करना होगा, गया गया, तो फिर चार से करेंगे तो तेरह बार में, चार से करेंगे तो सात बार में, ये आ गया सत्तर बटा तेरह, तेरह चौका बावन, तेरह पच्चीस पैंसठ, पाँच दशमलव कुछ में एक ही ऑप्शन है, वही सही आंसर हो गया। आगे चलिए, तो आप ये देख पा रहे हैं कि हम पूरा कैलकुलेशन नहीं कर रहे हैं। जैसे मान लो फाइव से एक ही ऑप्शन स्टार्ट है तो पूरा करने की जरूरत क्या है ना, नहीं करेंगे। क्वेश्चन नंबर थर्टीन में है कि एक व्यापारी बीस प्रतिशत का डिस्काउंट देता है मार्क प्राइस पे, वह फिर से दस प्रतिशत का डिस्काउंट दिया रिड्यूस्ड प्राइस पे, क्योंकि वो कैश में पेमेंट ले रहा है। कस्टमर को कितना पे करना पड़ेगा अगर वो कैश में देना चाहे पाँच हज़ार के सामान के लिए। ठीक है, पाँच हज़ार का सामान है, पहले बीस प्रतिशत छूट मिला, मतलब पाँच का सामान चार में मिल रहा था, फिर से दस प्रतिशत का छूट मिला, दस का सामान नौ में मिलेगा, पचास गया ये सौ बार में, तो कितना आ जाएगा छत्तीस सौ। पाँच हज़ार के सामान को अगर आप कैश में लेंगे तो छत्तीस सौ ही पड़ेगा। चलिए आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पे। फोर्टीन में है कि जुलाई में तीस प्रतिशत पॉपुलेशन जो है वैक्सीन ले लिया है कोविड नाइन्टीन का। जून में जो है वो आपका क्या है fifty percent of remaining in July. Question number fourteen में है कि एक सिटी है, दो हज़ार इक्कीस में वैक्सीनेशन ड्राइव चल रहा है, तो जून के महीने में तीस प्रतिशत लोगों ने वैक्सीन लिया है, बाकी बचे का पचास प्रतिशत जुलाई में, और फिर जो बचा उसका बीस प्रतिशत कहाँ पे ले लिया, बीस में, मतलब कि अगस्त में वैक्सीन ले लिया। इसके बाद भी अगर चौरासी हज़ार लोग वैक्सीन नहीं लिए हैं तो हमें बताना है कि सिटी का पॉपुलेशन कितना था। देखिए सिटी का पॉपुलेशन एक्स मान लेते हैं, पहले कितने प्रतिशत लोगों ने लिया, तीन प्रतिशत, तीस प्रतिशत लोगों ने ले लिया, बचे कितने सत्तर प्रतिशत लोग, तो साठ बटा दस बच गए। इसका पचास प्रतिशत ने वैक्सीन ले लिया फिर से जु-, जुलाई में, बचा कितना पचास प्रतिशत, मतलब एक बटा दो। फिर ये जो रिमेनिंग है ये आपका जुलाई के एंड में बच रहे हैं लोग जिसने वैक्सीन नहीं लिया है, इसका बीस प्रतिशत अगस्त में वैक्सीन लेते हैं, तो बीस प्रतिशत ही लिया ना, बचा कितना अस्सी प्रतिशत, जिसको हम बोल सकते हैं चार बटा पाँच।
ये टोटल जो रिमेनिंग है आफ्टर अगस्त, ये दिया है आपका चौरासी पे एक दो तीन, तो सचौक अट्ठाईस तिया चौरासी तीन हज़ार आ गया, तो पाँच दूना दस, दस दस सौ, तो तीन पे कितना आ जाएगा दो जीरो और, तो आंसर आ गया तीन लाख। सही आंसर आ गया ऑप्शन नंबर टू। पंद्रह देखिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में है कि पी जो है काम को पंद्रह दिन में, क्यू दस दिन में कर सकता है। अगर ऑल्टरनेट दिन में करेंगे पी से स्टार्ट करके तो कितने दिन में काम हो जाएगा। ये पी है, एक क्यू है, एक पंद्रह दिन में, एक दस दिन में। टोटल काम क्या करेंगे, दोनों का हम एलसीएम मान लेते हैं, जो कि आपका क्या हो गया थर्टी। पी का एफिशिएंसी दो हो गया, क्यू का तीन हो गया। अभी क्या है भैया, तीस काम करना है। पहले दिन कौन आएगा, पी आएगा और आके दो काम कर लिया। सेकेंड डे कौन आएगा, क्यू, आके तीन काम कर लिया। मतलब कि टू डेज में जो है वो कितना काम हो गया, पाँच काम। करना कितना है, तीस काम, लगेगा कितना, दो गुना छः, बारह दिन। तो बारह दिन में काम हो जाएगा। सही answer option number one. Question number sixteen में कि रेनू जो है दो घड़ी खरीद रही है एंड ईच ऑफ देम जो है उसका प्राइस क्या है, सेम है। एक को प्रॉफिट पे बेची है बीस प्रतिशत का, दूसरे को चौबीस दशमलव दो प्रतिशत के लॉस पे बेची है। फिर ये बोल रहा है कि difference between their selling price अगर एक सौ नवासी रुपये है तो हमें बताना है कि कॉस्ट प्राइस क्या था। एक बात बताइए, दोनों का कॉस्ट प्राइस तो सेम है, बोलेंगे कि हाँ, मान लेते हैं पी है। एक को इसने बीस प्रतिशत के प्रॉफिट पे बेचा है, यहाँ पे आ गया बीस प्रतिशत किसका, कॉस्ट प्राइस का। दूसरे को इसने चौबीस दशमलव दो प्रतिशत के प्रॉफिट पे बेचा है, मतलब कि यहाँ पे चौबीस दशमलव दो प्रतिशत के प्रॉफिट पे। तो इन दोनों के बीच का जो गैप है ना दोस्त, ये गैप कितना है, गैप है आपका चार दशमलव दो प्रतिशत, बोलेंगे कि हाँ, और इसी का वैल्यू क्वेश्चन में कितना दिया है, एक सौ नवासी। तो फिर अगर आप देखेंगे एक प्रतिशत का वैल्यू कितना हो जाएगा, एक आठ नौ जीरो डिवाइडेड बाई बयालीस, यही आ रहा है, इक्कीस दूना बयालीस, इक्कीस नवा, तो नब्बे बार में ये पैंतालीस आ गया। तो सौ प्रतिशत का वैल्यू कितना हो जाएगा दोस्त, पैंतालीस सौ। तो जो प्रत्येक घड़ी का क्रय मूल्य है वो है फोर्टी फाइव हंड्रेड। क्वेश्चन नंबर सत्रह में है कि पी एंड क्यू एक साथ मिलकर काम को बीस दिन में, क्यू एंड आर तीस दिन में कर सकते हैं। पी जो है वह आर से दोगुना ज़्यादा कुशल है, तो बताना है क्यू अकेले कितने दिन में कंप्लीट करेगा। ये पी जो क्यू हो गया है, ये है क्यू जोड़ आर. एक ने जो पहला ग्रुप है बीस दिन में, फिर तीस दिन में कर सकता है। हमें क्या पता है कि टोटल वर्क जो है दोनों का एलसीएम सिक्सटी मानेंगे तो P plus Q का एफिशिएंसी तीन आ जाएगा एंड Q plus R का एफिशिएंसी आ जाएगा दो। यहाँ तक ठीक है। अब ये दिया है कि P जो है वह R से दोगुना कुशल कार्य अब ये दिया है कि P जो काम करने में है R से दोगुना कुशल है, तो P by are का वैल्यू का हम लिख लिया टू बाई वन। लेकिन आपका मन में विचार चलेगा कि अरे दो बाई वन क्यों लिखा इसको भैया, चार बाई दो क्यों नहीं लिखा, छः बाई तीन क्यों नहीं लिखा। तो बोलेंगे रुकिए, हम दोनों जगह से निकाल के देखते हैं। जैसे अगर हम आर का वैल्यू वन पुट करते हैं तो इस वाले से क्यू का वैल्यू भी वन आ जाएगा। पी का वैल्यू टू पुट करने से क्या यहाँ से भी क्यू का वैल्यू वन आ रहा है? बोलता चला कि हाँ आ तो रहा है। अगर दोनों जगह से क्यू का वैल्यू सेम आ रहा है तब तो कोई दिक्कत ही नहीं है। पी का वैल्यू दो, पी का एफिशिएंसी दो, आर का एफिशिएंसी वन एंड क्यू का एफिशिएंसी भी वन ही होगा। तब टाइम कितना लगेगा काम करने में? साठ काम करना है एक के एफिशिएंसी से, सिक्सटी डेज। सही आंसर आ गया ऑप्शन नंबर थ्री। ए यहाँ पे समझना था कि हमने टू बाई वन रखा, फोर बाई टू क्यों नहीं रखा। अभी क्या है, इसको सिंप्लीफाई करके वन आ रहा है तो हमें के का वैल्यू बताना है। तो देखिए तेरह, एक सौ तैंतालीस को तेरह से भाग देंगे तो ग्यारह आएगा, ग्यारह के माइनस नाइन ऊपर आ गया, फिर छत्तीस में से पैंतीस गया एक, एक जोड़ के स्क्वायर का वैल्यू है वन। यहाँ से भैया के स्क्वायर प्लस वन का वैल्यू आ गया ग्यारह के माइनस नाइन, तो के स्क्वायर माइनस इलेवन के प्लस टेन का वैल्यू जीरो है, तो ये आ गया के माइनस वन एंड के माइनस टेन का वैल्यू जीरो। के का वैल्यू वन एंड टेन में से कुछ भी होगा। अब देखिए कौन सा सही है, वन दिया है टेन दिया नहीं है, तो यही सही होगी। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन में है कि पच्चीस डॉक्टर जो है वो पचहत्तर पेशेंट को पाँच घंटे में डायग्नोज कर सकते हैं। पांच डॉक्टरों ने काम छोड़ दिया है, अभी बताना है कितने पेशेंट को वो लोग छः घंटे में डायग्नोज कर सकते हैं। यहाँ पे आपने पढ़ा होगा कि M one D one H one by W one का वैल्यू होता है M two D two H two by W two, जहाँ एम मैन है, डी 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 क्या है डे है, एच क्या है आवर है, एंड डब्ल्यू कितना कितना काम होता है। इसी को अगर हम इस क्वेश्चन में अप्लाई करें तो 25 डॉक्टर, एम के प्लेस पे 25 आ गया, 75 पेशेंट को डायग्नोज करना तो 75 काम है, कितने घंटे काम करके, 5 घंटे काम को करके 75 पेशेंट का डायग्नोसिस कर सकते हैं। अब 5 लोगों ने छोड़ दिया, बचे कितने 20, काम कितने करना है इनको 6 घंटा, पेशेंट कितना है मान लेते हैं पी, तो 25 तिहाई पचहत्तर, पाँच चौके बीस, पी का वैल्यू हो जाएगा बारह छः बहत्तर, तो लोग बहत्तर का डायग्नोसिस कर सकते हैं। सही आंसर आएगा ऑप्शन नंबर फोर। ये वाला चीज़ आप याद रखिएगा, काम आते रहता है। अब हम चलते हैं बीसवें और आखिरी क्वेश्चन पे। इसमें है कि एक पुलिस एक चोर को देखता है 120 मीटर पे एंड वो भागना स्टार्ट कर देता है। चोर जो है आपका, चोर का स्पीड है छः मीटर पर सेकेंड है, पुलिस का है आठ मीटर पर सेकेंड। तो बताना है कि चोर कितना दूरी तय करेगा पकड़े जाने से पहले। ये पुलिस हो गया, ये चोर हो गया, बीच का दूरी है 120 मीटर, भाग रहा है छः मीटर पर सेकंड से, पीछे से पुलिस भाग रहे हैं आठ मीटर पर सेकंड से। क्या टाइम दोनों का सेम है? बोले कि हाँ सेम ही है, क्योंकि एक ही साथ भागना स्टार्ट किया है, पकड़ा जाएगा तो एक ही टाइम पे पकड़ा जाएगा।
तो दोनों के डिस्टेंस का रेशियो जो है स्पीड के रेशियो के बराबर होगा। मान लीजिए D one S one police के लिए है तो इसके लिए आठ, नीचे आ जाएगा छः, आ गया चार बटा तीन। एक यूनिट का वैल्यू कितना दिया एक सौ बीस, तो ये तीन यूनिट भागना पड़ा चोर को, ये हो जाएगा तीन सौ साठ मीटर। तो चोर जो है तीन सौ साठ मीटर जाके क्या होगा, पकड़ा जाएगा और सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर वन। तो इसी के साथ इस पेपर का सोल्यूशन होता है समाप्त। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में नए पेपर के सोल्यूशन के साथ। धन्यवाद।